मैं alka thakur हूं और आप सभी का alka medical classes में स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं penile cancer के बारे में। पेनाइल मीन्स क्या होती है? पेनाइल मीन्स पेनिस। पेनिस क्या है? पेनिस मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का एक पार्ट है। वो कैसा होता है? वो बॉडी के बाहर कुछ इस टाइप शेप की होती है और थाई के पास स्क्रोटम होती है जिसमें टेस्टीज होती है। मैंने पिछले लेक्चर्स में पेनिस और स्क्रोटम के बारे में डिटेल से बताया है। अगर आप उसे डिटेल से समझना चाहते हैं तो आप पिछले लेक्चर्स को चेक कर सकते हैं। तो पेनिस जो होती है उसके उसी से सेक्सुअल इंटरकोर्स होती है। सेक्सुअल इंटरकोर्स को कोइटस बोलते हैं, उस प्रोसेस को हम कोइटस बोलते हैं। तो जो कोइटस की जो प्रोसेस है वो पेनिस के थ्रू ही संभव हो पाती है। तो पेनिस के स्किन में या पेनिस के अंदर वाले टिश्यू में कैंसर सेल डेवलपमेंट हो, कैंसर सेल का डेवलपमेंट होने लगता है। अब कैंसर क्या होती है? कैंसर मीन्स एबनॉर्मली सेल्स की ग्रोथ होने लगती है। कैंसर सेल्स दो टाइप के होते हैं, पहला बिनाइन कैंसर और दूसरा मैलिग्नेंट कैंसर। बिनाइन कैंसर क्या होती है? बिनाइन कैंसर में जो कैंसर सेल की जो ग्रोथ है वो बहुत ज़्यादा स्लो होती है। जो ट्यूमर्स होते हैं वो काफ़ी स्लो उस, अप, उसकी ग्रोथ होती है और वो धीरे धीरे स्प्रेड जो जहाँ पे वो ग्रोथ होती है उसकी वो स्प्रेड नहीं हो पाता है एक ऑर्गन से दूसरे ऑर्गन में। और जो जहाँ पे होती है यानी कि जिस ऑर्गन में कैंसर है बिनाइन कैंसर, वो उसी ऑर्गन में रहती है। लेकिन जो मैलिग्नेंट कैंसर है इसमें जो सेल्स होती है, कैंसर जो सेल्स होते हैं, पहले ट्यूमर्स होते हैं, तो बहुत जल्दी ग्रोथ करके एक ऑर्गन से दूसरे ऑर्गन में फैल जाते हैं और बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है इसके treatment करना मैलिग्नेंट कैंसर की। तो पेनाइल कैंसर में क्या होगी? पेनाइल कैंसर में पेनिस में कैंसर हो जाएगी। अब मैंने डेफिनेशन क्या लिखा है, penis penile cancer is a disease in which malignant, जो मैलिग्नेंट मीन्स ये वाली जिसमें एबनॉर्मली सेल्स की ग्रोथ हो रही है, cells form in the tissue of penis. जो पेनिस है उसकी जो टिश्यू है यानी कि जो स्किन है उसमें जो टिश्यू पाई जा रही है उसमें कैंसर सेल्स, कौन सी मैलिग्नेंट कैंसर सेल फॉर्म होती है, मैलिग्नेंट जो कैंसर सेल है उसकी डेवलपमेंट होने लगती है। और ये लगभग किस पुरुष को होती है? ज़्यादातर ज़्यादातर पचास वर्ष से ज़्यादा के जो पुरुष होते हैं, ज़्यादा उम्र के जो लोग होते हैं, जो बूढ़े लोग होते हैं, उनमें ये होने की समस्या बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि हाइजीन मेंटेन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि जो पेनिस के ऊपर की स्किन है, अगर हाइजीन अगर हाइजीन मेंटेन नहीं करेंगे तो इसकी वजह से यहाँ पे इन्फेक्शन होने के चांसेस हो सकते हैं, जिसके कारण कैंसर की समस्या आ सकती है बाद में, या फिर ट्यूमर्स की डेवलपमेंट हो सकती है। ये रेयर्स होते हैं, जो डेवलप्ड कंट्री है उसमें जो penis cancer है ये बहुत रेयर होते हैं, लेकिन जो डेवलप कर रही कंट्री है, जो जैसे कि हो गई जो बहुत पुअर कंट्री हो गई, उसमें ये ज़्यादा होने के चांसेस होते हैं, क्योंकि वहाँ पे उतनी ज़्यादा जानकारी नहीं होती है, उतनी ज़्यादा जागरूकता नहीं होती है और साथ ही साथ उतनी ज़्यादा फैसिलिटी नहीं होती है, जिसके कारण ये penis cancer तेज़ी से ग्रो कर जाता है, या फिर किसी को अगर हो भी जाता है तो उसकी जो जानकारी है वो नहीं होने के कारण बहुत खतरनाक लेवल तक ये हो जाती है। इसके types होते हैं, penis cancer के types कितने हो गए? penis cancer के चार types होते हैं। सबसे पहला types है एपिडर्मोइड या फिर स्क्वैमस सेल कार्सिनोमा। कार्सिनोमा हम कैंसर को बोलते हैं।
बेसल सेल पेनाइल कैंसर, तीसरा है मेलेनोमा और चौथा है सार्कोमा। अब हम बारी बारी से इन सभी के बारे में discuss करेंगे। चलिए तो पहले टाइप को discuss करते हैं। पहला टाइप कौन सा है? Epidermoid squamous cell carcinoma. Carcinoma means मैंने बताया कि कैंसर, ठीक है। तो जो एपिडर्मिस या एपिडर्मोइड मीन्स एपिडर्मिस में कैंसर हो जाती है, या फिर जो पेनिस की, अगर ये पेनिस है, अगर इसकी स्किन है तो ये इसकी स्किन किससे बनी होती है? स्क्वैमस सेल से बनी होती है। तो उस स्क्वैमस सेल में कार्सिनोमा हो जाती है, मीन्स उस स्क्वैमस सेल में एबनॉर्मल सेल्स की डेवलपमेंट हो जाती है, जिसको हम क्या बोलते हैं? कार्सिनोमा या फिर कैंसर। 95% जो पेनाइल कैंसर है वो एपिडर्मोइड या स्क्वैमस सेल कार्सिनोमा ही होती है, पंचानवे परसेंट, ठीक है। जब ये कैंसर सेल स्टार्ट होती है तो जो कहाँ से स्टार्ट होगी? स्क्वैमस सेल में स्टार्ट होगी होगी क्योंकि स्क्वैमस सेल की जो जो लेयर्स है वो पेनिस में पाई जाती है, तो इसको हम बोलेंगे नॉन मेलेनोमा स्किन कैंसर। क्या बोलेंगे? नॉन मेलेनोमा स्किन कैंसर। ये जो डेवलप होती है, यानी कि जो स्क्वैमस या फिर एपिडर्मोइड कैंसर सेल है वो डेवलप पेनिस में, अगर ये पेनिस है जो कि बाहर से दिखता है, ये कहीं पे भी डेवलप हो सकती है, लेकिन जनरली कहाँ पे होती है? जनरली या फिर इसके स्किन के ऊपर होगी या फिर इस fore skin, fore skin में जो स्किन की जो लेयर होती है जस्ट पतली सी जो होती है, जो ऊपर से दिखती है पेनिस में, उसके जस्ट ऊपर, यानी, यानी कि ऊपर से हमें वो दिखेगी और उस स्किन के जस्ट अंदर, यानी अगर ये स्किन है, ठीक है, अगर ये फिंगर है तो अगर फॉर एग्जांपल अगर ये पेनिस है तो इसके ऊपर ये हमें दिख रही है और अंदर जस्ट उसके लेयर, ये दोनों में हो सकती है कैंसर सेल, ठीक है। ये अगर अर्ली एज में फाउंड हो जाए, यानी कि अगर कैंसर सेल है और इसका इलाज अगर बहुत जल्दी, या फिर अगर आप डॉक्टर के पास जल्दी चले गए और डायग्नोस करने के दौरान वो आ गया कि हाँ कैंसर सेल की डेवलपमेंट हो रही है, तो अगर उसका इलाज किया जाए तो वो आसानी से वो क्योर हो सकती है, आसानी से वो ठीक हो सकती है, ठीक है। दूसरा है basal cell carcinoma. Basal cell क्या होती है? बेसल सेल कहाँ पे होती है? ये जो पेनिस है, ये जो हमारी स्क्वैमस सेल से बनी होती है, इसके नीचे यानी कि इस लेयर के नीचे एक राउंड सी सेल होती है जिसको हम बोलते हैं बेसल सेल, ठीक है। और यहाँ पे भी अगर कैंसर सेल या फिर ट्यूमर का डेवलपमेंट होगा तब भी हम क्या बोलेंगे? नॉन मेलेनोमा स्किन कैंसर। जो ये मेलानिन है वो क्या करती है? वो स्किन के कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, ठीक है। तो ये इसको हम बोलेंगे नॉन मेलेनोमा स्किन कैंसर, ठीक। Less than two percent of penile cancer means दो परसेंट से भी कम जो पेनिस में जो कैंसर होते हैं वो बेसल सेल कैंसर होते हैं, जो कि ट्यूमर्स अगर बेसल सेल में डेवलपमेंट होगी तो बहुत रेयरली ये कैंसर है जो कि बेसल सेल में होती है। पेनाइल कैंसर का तीसरा टाइप क्या है? तीसरा टाइप है मेलेनोमा। मेलेनोमा में क्या होती है, ये कौन से कैंसर होती है? तो जो लेयर्स होती है एपिडर्मिस, यानी कि जो पेनिस की की जो स्किन है जो हमें बाहर से दिखती है उसकी जो लेयर है वो क्या होती है? एपिडर्मिस। उसके अंदर एक स्कैटर्ड सेल्स होती है। स्कैटर्ड मीन्स पूरा इधर उधर बिखरा हुआ सेल होता है जिसको हम बोलते हैं मिलेनोसाइट्स। अब मिलेनोसाइट्स क्या प्रोड्यूस करती है? मिलेनोसाइट्स मेलानिन को प्रोड्यूस करती है जो कि स्किन कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, ठीक है। तो वो कैंसर कहाँ पे होते हैं? वो मेलानोसाइट्स में स्टार्ट होना हो जाता है, यानी कि कैंसर सेल की डेवलपमेंट कहाँ पे होती है? मेलानोसाइट्स में, ठीक। जो मेलानोसाइट्स क्या है? एक सेल है। अब ये बहुत ही ज़्यादा सीरियस टाइप की कैंसर सेल है जो बहुत ज़्यादा हार्म करती है बॉडी को, बहुत ज़्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़ता है अगर किसी व्यक्ति में अगर ये कैंसर सेल डेवलप हो गया उस कंडीशन में, और इसके इलाज में भी बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। चौथा टाइप क्या है? चौथा है सार्कोमा। सार्कोमा जो कैंसर होती है वो एक परसेंट से कम लोगों को होती है, यानी कि जो इसके चांसेस है, जो पेनाइल कैंसर होने की जो चांसेस है, पेनाइल कैंसर अगर होती है तो ये बहुत एक परसेंट से कम लोगों को होती है या फिर एक परसेंट लोगों को होती है, ठीक है। ये डेवलप कहाँ पे होती है? ये उस टिश्यू में डेवलप होती है जो कि बॉडी को सपोर्ट करते हैं और जो बॉडी को कनेक्ट करते हैं। इसके क्या क्या एग्जाम्पल्स है? ब्लड वेसल्स जो कि बॉडी को कनेक्ट करते हैं। ब्लड वेसल्स पूरे बॉडी में एक जगह से दूसरी जगह तक फैली हुई है, जो कि बॉडी के बहुत सारे ऑर्गन्स को कनेक्ट करके रखते हैं, और स्मूथ मसल जो कि सपोर्ट करते हैं, और फैट जो कि बॉडी को सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं। तो कैंसर होती है ब्लड वेसल्स में हो सकती है, स्मूथ मसल्स में हो सकती है या फिर फैट्स में हो सकती है। आइए अब हम जान लेते हैं कि पेनाइल कैंसर होने के क्या-क्या कारण होते हैं। कारण में सबसे पहला कारण है कि इसकी जो एग्जैक्ट कारण है, यानी कि क्या एग्जैक्ट कॉज है वो अभी तक अननोन है, उसके बारे में कोई जानकारी नहीं है। लेकिन कुछ कारण है जिसकी वजह से पेनाइल कैंसर होने की संभावना रहती है, और वो क्या-क्या कारण है। पहला है पुअर हाइजीन। अगर हाइजीन मेंटेन नहीं करेंगे तो पेनाइल कैंसर होने की संभावना बहुत अधिक बढ़ जाती है। दूसरा है एज। अगर ज़्यादा उम्र के लोगों को ये समस्या ज़्यादा होगी क्योंकि उम्र के साथ साथ बहुत सारे बॉडी में दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, जिसके कारण पेनाइल कैंसर की संभावना अधिक हो सकती है। तीसरा है सिग्मा। स्मेग्मा का क्या मतलब है? ये एक चीज़ लाइक होती है, यानी कि चीज़ कैसी होती है? बहुत स्लिपरी होती है, cheese like foul smelling substance होती है, मीन्स थोड़ी सी स्मेलिंग सब्सटेंस जिसमें से गंदी सी स्मेल आती है, वो वो कहाँ पे होती है? अगर ये पेनिस है, पेनिस की जो ऊपर वाली स्किन होती है उसके जस्ट नीचे होती है, ठीक है, ये नेचुरली होती है। तो अगर हाइजीन मेंटेन नहीं करेंगे, यानी कि हाइजीन मेंटेन नहीं करने के कारण हो सकती है कि जो स्मेग्मा की जो डिस्चार्ज है वो पेनिस के ऊपर भी आ जाए और हो सकती है कि वहाँ से फिर इन्फेक्शन होने की संभावना हो या फिर ट्यूमर्स के डेवलपमेंट होने की संभावना हो। Infection with H I V virus H V P. अब कौन सी वायरस होती है? एच पी वी को हम बोलते हैं ह्यूमन पैपिलोमा वायरस। ये क्या होती है? सेक्सुअल इंटरकोर्स के दौरान ये वायरस एक पर्सन से दूसरे पर्सन में फैलती है। अगर ये मेल में है तो हो सकती है कि ये फीमेल में हो जाए, और अगर ये किसी फीमेल में है और एक मेल सेक्सुअली अगर उससे अटैच्ड है या फिर इंटीमेट होता है उस फीमेल के साथ, तो उस फीमेल में से उस मेल को ये एच पी वी वायरस होने की संभावना बहुत अधिक तक हो जाती है और जनरली ये हो जाती है और इसके कोई भी symptoms नहीं होते हैं, लेकिन ये बॉडी में प्रेजेंट रहती है, जिसके कारण कैंसर सेल की डेवलपमेंट होने की बहुत ज़्यादा चांसेस बढ़ जाती है। फिर स्मोकिंग, अगर स्मोकिंग करेगा कोई पर्सन, अगर कोई पुरुष स्मोकिंग कर रहा है और साथ में उसको ये इन्फेक्टेड भी है इस वायरस से, एच पी वी वायरस से इन्फेक्टेड भी है, तो कैंसर सेल जो है वो बहुत तेज़ी से डेवलप करना स्टार्ट हो जाएंगे उसके पेनिस में। एच I V या फिर एड्स।
H I V means human immuno deficiency virus या फिर acquired immuno deficiency syndrome. H I V virus होने के कारण भी कैंसर सेल की डेवलपमेंट हो सकती है। और एड्स, एच I V जो वायरस है वो स्टार्टिंग स्टेज है और जो उसकी लास्ट स्टेज है वो क्या होती है, वो एड्स होती है। यानी कि इसके बाद क्या होती है कि जो इम्यून सिस्टम है, इन दोनों वायरस इम्यून सिस्टम को पे अटैक करती है, बॉडी के इम्यून सिस्टम को बहुत ज़्यादा वीक कर देती है, जिससे बहुत सारी बीमारियों एक साथ हो जाती है और कैंसर सेल की डेवलपमेंट होने की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। अगर टाइट है फोर स्किन पेनिस का, फोर स्किन में ऊपर की जो स्किन है जो बाहर से दिखती है वो अगर टाइट है किसी पर्सन की और वो स्किन टाइट है जितनी नॉर्मली उसको होनी चाहिए, लूज़ उतनी लूज़ नहीं है, तो वहाँ पे कैंसर सेल डेवलपमेंट होने की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। अगर किसी पर्सन को पेनाइल कैंसर है या फिर पेनिस में कैंसर है तो क्या-क्या लक्षण हमें देखने को मिलते हैं, क्या-क्या चेंजेस उसके बॉडी में या फिर उसके जो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है उसमें आते हैं। तो सबसे पहला लक्षण है genital lesions on the penis. जो पेनिस है उसके ऊपर घाव देखने को मिल जाएंगे या फिर जेनाइटल एरिया जो मेल रिप्रोडक्टिव जो एरिया है वहाँ पे घाव हमें देखने को मिल सकते हैं। दूसरा है painless sore on पेनिस। सोर का मतलब क्या होता है? सोर का मतलब जो एरिया है वो बहुत ज़्यादा रेड हो जाता है और वहाँ पे पेन तो नहीं होता है, लेकिन जो स्किन का कलर है वो बहुत ज़्यादा रेड होने लगता है। पेनिस पेन, पेनिस में पेन फील होगा, पेनिस में बहुत ज़्यादा दर्द महसूस होगा। Changes the colour of the penis, जो पेनिस का कलर है जैसे कि नॉर्मली स्किन का कलर होना चाहिए वो उस तरह से नहीं होता है। जो पेनिस का कलर है वो कैंसर के बाद चेंज होने लगता है। Skin thickening of the penis, जो स्किन है वो जितनी नॉर्मली जितनी उसकी थिकनेस होनी चाहिए उससे वो बहुत ज़्यादा मोटी होने लगती है, या, यानी कि अगर वो बहुत ज़्यादा टाइट भी हो सकती है, बहुत ज़्यादा लूज़ भी हो सकती है, या फिर उसकी जो थिकनेस है वो बहुत ज़्यादा थिकनेस मीन्स जो स्किन है वो छूने पे बहुत ज़्यादा रफ या फिर बहुत ज़्यादा टाइट हो सकता है अगर कैंसर की डेवलपमेंट हो रही है उस कंडीशन में। Foul odour discharge beneath foreskin, foreskin के नीचे मैंने आपको अभी बताया है कि स्मेग्मा होती है, जिससे क्या जो क्या होती है, जो एक गंदी सी स्मेल आती है, एक तरह से एक डिस्चार्ज होती है जिससे थोड़ी सी गंदी स्मेल आती है। तो वो फोर स्किन जो पेनिस के ऊपर वाली, ये पेनिस है तो अगर इसके ऊपर वाली स्किन है तो इस स्किन के जस्ट नीचे होती है, इसका स्मेग्मा का डिस्चार्ज होने लगता है खुद पे खुद, अपने आप ही ये पेनिस से बाहर आने लगती है, जिसकी वजह से और ज़्यादा कैंसर सेल की अगर ट्यूमर्स है तो वो और ज़्यादा रैपिडली ग्रोथ होने लगेगी कैंसर सेल वहाँ पे। Blood coming from the tip of penis और अंडर फोर स्किन, ब्लड आने लगेगी, यानी कि जो टिप होती है, जो ग्लैंस पेनिस होती है, ग्लैंस पेनिस क्या होती है, जो आगे से थो-, थोड़ी सी जो निकली होती है स्ट्रक्चर, मैं अगर अंदर से बनाऊं तो इस टाइप की स्ट्रक्चर होती है, इसको, इसको हम बोलते हैं ग्लै-, ग्लैंस पेनिस, ठीक है। तो यहाँ से ब्लड आना स्टार्ट हो जाएगी, या फिर फोर स्किन के नीचे, या, यानी कि जो स्किन है इसके जस्ट नीचे पूरी जो रेड वाली पार्ट होती है पेनिस की, उसमें ब्लड आना स्टार्ट हो जाएगी। Growing bluish brown flat lesions, यहाँ पे फोर स्किन के ऊपर में ब्राउन या फिर ब्लू कलर की छोटे-छोटे घाव हमें देखने को मिल सकते हैं। So, swollen groin lymph nodes, lymph nodes क्या होते हैं और ग्रोइन क्या होती है?
ग्रोइन क्या होती है, अगर ये कोई पर्सन है तो अगर ये इसका स्टमक है, ठीक है, यहाँ से इसकी यहाँ से इसकी थाई, दोनों दोनों पैर है, ठीक है, और यहाँ पे पेनिस होती है, ठीक। तो यहाँ पे एब्डोमेन और थाई यहाँ पे जो मिलती है इसको हम बोलते हैं ग्रोइन, जहाँ पे मिलती है, और यहाँ पे लिम्फ नोड्स पाए जाते हैं। लिम्फ नोड्स क्या करते हैं, एक तरह से प्रोटेक्ट करके रखते हैं हमें इन्फेक्शन से। लेकिन लिम्फ नोड में स्वेलिंग हो जाती है, क्यों? क्योंकि अगर हमारा इम्यून सिस्टम उन उस इन्फेक्शन से फाइट नहीं कर पाता है, नहीं लड़ पाता है, और फिर उस इन्फेक्शन का जो प्रभाव है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है, वो हमारे इम्यून सिस्टम पर अगर हावी हो जाता है, उस कंडीशन में क्या होती है कि लिम्फ नोड्स में स्वेलिंग आ जाती है, सूजन आ जाती है। तो जो ग्रोइन यानी कि थाई के पास और एब्डोमेन के पास जो लिम्फ नोड्स होती है उसमें सूजन आ जाएगी अगर कैंसर सेल की डेवलपमेंट हो रही है बॉडी में उस कंडीशन में। Reddish rashes on beneath the foreskin, जो फोर स्किन हो या यानी कि जो पेनिस है उसकी जो ऊपर की स्किन है, अगर ऊपर की स्किन को अगर हम रिमूव करेंगे तो अंदर की जो रेड वाली पार्ट है उसमें क्या होगी, उसमें रेड रेड कलर की रैशेज हमें देखने को मिल सकती है अगर कैंसर सेल की डेवलपमेंट हो चुकी है या फिर स्टार्टिंग स्टेज है या फिर कोई भी स्टेज है कैंसर सेल की, उसमें हमें ये symptoms देखने को मिल सकते हैं। ये symptoms हमें अदर मेडिकल कंडीशन में भी देखने को मिल सकते हैं, लेकिन कैंसर सेल अगर डेवलपमेंट कैंसर सेल का हो रहा है बॉडी में उस टाइम भी ये सभी जो लक्षण है वो बॉडी में हमें देखने को मिलेंगे। पेनिस में क्या क्या चेंजेस आए हैं वो सभी चेंजेस देखने को हमें मिल सकते हैं। अगर किसी व्यक्ति में ये जो penis cancer के जो सभी लक्षण हैं अगर वो होते हैं और वो डॉक्टर के पास जाता है तो डॉक्टर कैंसर सेल है या फिर नहीं है, ट्यूमर्स की डेवलपमेंट कितनी हो चुकी है, वो किस किस ऑर्गन में कैंसर सेल फैल चुका है, इन सभी का पता लगाने के लिए कुछ टेस्ट करते हैं जिसको हम बोलते हैं डायग्नोस्टिक इवेल्युएशन। डायग्नोस्टिक इवेल्युएशन में कौन कौन से टेस्ट होते हैं जिनके थ्रू ये पता लगाया जाता है कि कैंसर सेल की स्टेज कितनी है, यानी कि सिवियरिटी कितनी है, ये कितनी ज़्यादा फैल चुकी है और कहाँ कहाँ ये फैली हुई है। तो सबसे पहले जो टेस्ट करती हैं करते हैं डॉक्टर्स वो क्या करते हैं, फिजिकल एग्जामिनेशन, यानी कि symptoms तो है देखिए ऊपर से क्या क्या चेंजेस आए हैं बॉडी में वो उनको देखेंगे, ठीक है। उसके बाद बायोप्सी, बायोप्सी मीन्स जहाँ पे कैंसर है, जहाँ पे कैंसर की संभावना लग रही है वहाँ के टिश्यू को फिर कट करके और फिर उसको माइक्रोस्कोप में अच्छे से उसका एग्जामिनेशन किया जाता है ताकि कैंसर सेल का पता लगाया जा सके। Inguinal lymph node dissection, inguinal मैंने मैंने आपको बताया कि ग्रोइन क्या होती है, जहाँ पे एब्डोमेन और थाई जहाँ पे मिलती है उसको हम ग्रोइन बोलते हैं, उसको हम इंग्विनल कैनाल भी बोलते हैं। तो वहाँ पे जो लिम्फ नोड्स प्रेजेंट होती है उस लिम्फ नोड्स में अगर कैंसर सेल होगी तो सबसे पहले अगर कैंसर सेल जेनिटल एरिया में है तो लिम्फ नोड सबसे पहला इंडिकेटर होता है कि लिम्फ नोड पहले ही उसमें स्वेलिंग आ जाएगी, पहले ही उसमें सूजन आ जाएगी। तो लिम्फ नोड का डिसेक्शन करते हैं, मीन्स उसको कट करके देखते हैं कि कैंसर सेल्स के जो भी लक्षण है वो उस लिम्फ नोड में कैंसर सेल की थोड़ी भी अमाउंट है या नहीं, या फिर सेल एक भी कैंसर सेल में डेवलप हुई है या नहीं हुई है, या फिर ट्यूमर्स वहाँ पे प्रेजेंट है या नहीं है। उसके बाद एक्सरे करते हैं। हम सभी को पता है एक्सरे क्या होती है। एक्सरे के थ्रू हम चेक करते हैं कि कैंसर सेल है या नहीं है। उसके बाद सिटी स्कैन करते हैं, जिसका फुल फॉर्म है कंप्यूटेड टोमोग्राफी। सिटी स्कैन के थ्रू ये पता लगाया जाता है। एक्सरे से ज़्यादा डिटेल जो स्टडी होती है कैंसर की वो सिटी स्कैन में होती है, और सेल्स कितनी ज़्यादा डेवलप कर गई है उसका ये पता लगाते हैं सिटी स्कैन के through. MRI magnetic resonance imaging, इसके थ्रू डीपली सिटी स्कैन से भी डीपली जो स्टडी होती है कैंसर की वो एमआरआई के थ्रू होती है। लेकिन एमआरआई फॉर बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है, इसके अकॉर्डिंग जो सिटी स्कैन है वो बहुत ज़्यादा ही सुविधाजनक है, इसलिए आजकल ज़्यादा सिटी स्कैन ही यूज़ किया जाता है। तो एमआरआई और सिटी स्कैन दोनों का एक ही काम है कि दोनों टिश्यू में डेवलप हो रही कैंसर सेल को स्टडी करने के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। लेकिन अगर इन दोनों से अगर कोई फास्ट काम करता है वो है पोजिट्रॉन एमिशन टोमोग्राफी, यानी कि PET, positron emission tomography scan. इन दोनों से फास्ट इसके थ्रू, पेट के थ्रू, पेट स्कैन के थ्रू पता लगाया जाता है कि कैंसर सेल्स में क्या-क्या चेंजेस आ गए हैं, या फिर कैंसर सेल्स की सिवियरिटी कितनी है, या फिर जो सेल है वो कैसे चेंज हो रहा है। वो जब स्कैनिंग करते हैं तो कैंसर सेल में जैसे जैसे चेंजेस होती है उसकी स्टडी सेम टू सेम उसी टाइम में हो जाती है। उसी टाइम में पता लग जाता है कि कैंसर सेल अगर बन रहे हैं तो वो कितना बन रहे हैं और किस तरह से बन रहे हैं। तो सबसे ज़्यादा फास्ट कौन काम करती है? सिटी स्कैन और एमआरआई से भी ज़्यादा जो फास्ट कैंसर सेल की जो हम चेकअप करते हैं वो पेट स्कैन से चेक करते हैं। टेस्ट होने के बाद अगर ये कंफर्म हो जाता है कि पेनिस में कैंसर की डेवलपमेंट हो रही है या फिर ट्यूमर्स की डेवलपमेंट हो रही है, तो सबसे पहले ये चेक किया जाता है कि जो कैंसर है वो किस स्टेज का कैंसर है, ठीक है। तो मेनली हम देखते हैं कि जो penis cancer है उसमें कौन-कौन से स्टेज होते हैं, वो उसमें मेनली पाँच स्टेज होते हैं। जो सबसे पहला स्टेज है वो है स्टेज ज़ीरो, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं कार्सिनोमा इन सिटू। इसमें क्या होती है कि जो एबनॉर्मल सेल होती है वो पेनिस के सरफेस पे, यानी कि जो बाहर से जो पेनिस पे स्किन दिखती है हमें, उसके सरफेस पे एबनॉर्मल सेल का डेवलपमेंट होता है, लेकिन अभी तक वो कैंसर सेल में कन्वर्ट नहीं होता है, ठीक है। वो अभी तक कैंसर सेल नहीं है, उसमें सिर्फ एबनॉर्मल सेल का डेवलपमेंट हुआ है, ठीक। उसके बाद ये जो एबनॉर्मल सेल है ये कैंसरस सेल में कन्वर्ट हो सकते हैं अगर इलाज सही समय पे अगर नहीं करवाया जाए तब। देखिए अगर इलाज करवाया जाए तो फिर ये ठीक हो सकते हैं, अगर नहीं करवाया जाएगा, अगर treatment नहीं लेगा पेशेंट, तो हो सकती है कि ये कैंसर सेल में डेवलप हो करके और अदर पार्ट्स में भी स्प्रेड कर जाए और अदर पार्ट में भी ये फैल जाए। दूसरा स्टेज क्या है? स्टेज वन। स्टेज वन में जो कैंसर है वो एबनॉर्मल सेल से फिर कैंसर सेल में कन्वर्ट हो जाती है, जो सेल है वो कैंसरस हो जाती है। और वो कहाँ पे, वो जो पेनिस होती है, पेनिस की जो स्किन है, जो फोर स्किन है, ऊपर वाले स्किन को हम बोलते हैं फोर स्किन, उसके जस्ट नीचे होती है, कनेक्टिव टिश्यू में हो जाती है स्टेज वन में। कैंसर सेल एबनॉर्मल से कैंसर सेल बन गई, उसके बाद पेनिस के जो फोर स्किन है उसके जस्ट नीचे जो कनेक्टिव टिश्यू होती है उसमें कैंसर सेल फैल जाती है स्टेज वन में। स्टेज टू में क्या होती है, कैंसर सेल कनेक्टिव टिश्यू में, सबसे पहले कैंसर सेल बन गई, फिर कनेक्टिव टिश्यू में कैंसर सेल फैल गई। अब कनेक्टिव टिश्यू के साथ साथ ये जो ग्रोइन होती है, जहाँ पे एब्डोमेन और थाई जहाँ पे मिलते हैं, जो थाई की जो स्टार्टिंग होती है, वहाँ पे एक लिम्फ नोड को वो देती है, यानी कि एक लिम्फ नोड कैंसरस हो जाती है कनेक्टिव टिश्यू के साथ। इसके अलावा पेनिस में जो इरेक्टाइल टिश्यू मौजूद होती है, इरेक्टाइल क्या होती है, सेक्सुअल इंटरकोर्स के दौरान इरेक्टाइल टिश्यू के कारण ही पेनिस जो है वो इरेक्ट हो पाता है, इसके लिए ये इरेक्टाइल टिश्यू जिम्मेदार होती है। तो इस टिश्यू में भी कैंसरस सेल की डेवलपमेंट हो जाती है। तो स्टेज टू में कनेक्टिव टिश्यू में कैंसर हो जाएगी, लिम्फ नोड यानी कि एक लिम्फ नोड में जो ग्रोइन होती है जहाँ पे थाई और एब्डोमेन मिलते हैं वहाँ पे एक लिम्फ नोड में कैंसर डेवलपमेंट हो जाएगी, और साथ ही साथ पेनिस में जो इरेक्टाइल टिश्यू है उसमें कैंसर की सेल की डेवलपमेंट हो जाएगी। स्टेज थ्री में क्या होती है, स्टेज थ्री में जो ग्रोइन होती है उसमें एक लिम्फ नोड में पहले थी स्टेज टू में, अब स्टेज थ्री में एक से ज़्यादा लिम्फ नोड में एक से ज़्यादा लिम्फ नोड में कैंसर सेल डेवलप हो जाएगी, और उसके साथ साथ यूरेथ्रा और प्रोस्टेट ग्लैंड में भी कैंसर सेल की डेवलपमेंट हो जाएगी। ठीक है, स्टेज फोर में क्या होगा, स्टेज फोर में कैंसर सेल पूरे पेनिस में हो जाएगा, यानी कि जो पूरा जो पेनिस है वो कैंसर सेल में कन्वर्ट हो जाएगा, वहाँ पे कैंसर सेल बहुत सीवियर हो जाएंगे। ठीक, और जो पेनिस के आसपास की जो पार्ट्स है, मीन्स स्क्रोटम हो गई, और जो साथ में जो थाइस की जो, जो लिम्फ नोड्स हो गई, जो थाइस की जो सेल्स हो गई उसमें भी हो जाएंगी, और हो सकती है कि यहाँ से फिर ऊपर एब्डोमेन की तरफ भी कैंसर सेल स्प्रेड होना स्टार्ट हो जाए, फैलना स्टार्ट हो जाए। तो इस तरह से हम देखते हैं कि पेनिस में जो कैंसर होती है उसके टोटल फाइव स्टेज होते हैं। कैंसर सेल की स्टेजेस को तय करने के बाद डॉक्टर्स क्या करते हैं, कैंसर सेल की स्टेजेस को तय करने के बाद उसकी मैनेजमेंट की जाती है कि अगर वो हो गई है कैंसर तो अब वो ठीक कैसे होगी। कुछ मैनेजमेंट इस तरह से है। पहला होती है रेडिएशन थेरेपी। रेडिएशन थेरेपी के थ्रू हम कैंसर सेल को हटा सकते हैं, बॉडी से रिमूव कर सकते हैं। ठीक है, दूसरा कीमोथेरेपी होती है जिसके थ्रू हम कैंसर सेल को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, किल कर सकते हैं या फिर रिमूव कर सकते हैं। तीसरा है सर्जरी। बहुत सारी सर्जरी होती है, सर्जरी भी बहुत types की होती है, लेकिन मैंने इस वीडियो में आपको नहीं बताया है, कभी उस टॉपिक पे मैं एक डिटेल लेक्चर ले लूँगी। तो सर्जरी भी बहुत टाइप की होती है जिससे कि कैंसर सेल को रिमूव किया जाता है। उसके बाद है बायोलॉजिक थेरेपी। बायोलॉजिक थेरेपी में पेशेंट के इम्यून सिस्टम को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाया जाता है ताकि वो कैंसर के सेल से फाइट कर पाए। तो इस तरह से हम देखते हैं कि कुछ मैनेजमेंट होती है जिसके कारण कैंसर सेल से छुटकारा पाया जा सकता है, कैंसर सेल को डिस्ट्रॉय किया जा सकता है और पेशेंट्स की जान बचाई जा सकती है। आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much for watching my video. अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you so much.